नमस्कार आप देख रहें ग्रीन लाइन न्यूज और मैं हूँ आपके साथ ज्योती करनोजिया आई रूख करते हैं खबर की ओर वारानसी वीडियो में दिखा ट्रक के जरिये चोरी हो रही थी इवियम बोले अखलेश हाई कोट जाएंगे उतरप्रदेश में हाल ही में हुए विदानसबाद चुनावों में बिजेपी को सबसे बड़ी चुनावती देने वाली समादवादी पार्टी ने आरोप लगाया है कि वारनसी में मदगर्ना केंद्रों से लेक्ट्रानिक वोटिंग मशीनों को ले जाया जा रहा है सरकार पर चोरी का आरोप लगाती वे कहा कि 2017 में लगवग 50 सीटों पर भासपकी जीत का अंतर 5000 वोटों से कम था हालांकि वारनसी के जिला मजिस्ट्रेट ने कहा कि ईवियम का इस्तमाल प्रसिक्षर के लिए किया जा रहा था और वे मददान में इस्तमाल नहीं की गई थी इसको लेकर डियम ने पूरा ब्योरा देते वे आरोपों का खंडन किया महिवारा नसी की घटना को लेकर सपा हाई कोट जाएगी निस पक्ष मदगर्ना और अधिकारियों पर कारवाई की मांग को लेकर सपा कोट जाएगी सपाई लहबाद हाई कोट की लगनों बेंच में पिटीशन फाइल करेगी कुछ राजनितिक दलों पर अफ़ा फैलाने का आरोब लगाते वे जिला मजिस्ट्रेट कौशन राज शन्मा ने कहा कि चुनावों में इस्तमाल की गई सभी EVM CRPF के कबजे वाले स्ट्रॉंग रूम में सील कर दी गई है और CCTV निगरानी में हैं जिसे सभी राजनितिक दल के लोग देख रही है ऐसे ही ख़बर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहेगे ग्रीन लाइन नियोस राची ओक्सपोर्ड पब्लिक स्कूल का ब्रांच गर्वा शहर नारायन तो दंड़ा में खुला गया है जहां बच्चों के लिए डिजीटल वा एसी क्लास रूम हाई के कंप्यूटर लैब एवं बस की सुवधा उपलब है 9031474750 पर संपर करें MGM Hospital and Research Center आईश्मन भारत मुखे मंत्री जन अरोगे योशना की तहर्ट मुफ्त इलाज M operation की सुवधा उपलब है लाल और पीला राशनकार की हकदार होंगे आईश्मन योशना की हकदार प्रति परिवार पांच लाग रुपे तक का प्रतिवश मुफ्त स्वास्तिव लाप विशेश जानकारी के लिए संपर्ख करें MGM Hospital and Research Center नवादा मोड दुर्गा मंडप के सामने गडवा जारखन